दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे HDFC bank home loan के बारे में। इस वीडियो में हम step by step complete process देखेंगे कि कैसे आप इजीली hdfc bank से अपना home loan अवेल कर सकते हो। इन सब के अलावा स्टेप बाय स्टेप हम ये भी देखेंगे कि अगर आप सैलरीड क्लास हो, यानी अगर आप कहीं पर जॉब करते हो, तो आपके लिए क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस है home loan लेने के लिए। और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो, यानी अगर आप अपना खुद का बिजनेस करते हो, तो इस केस में अगर आपको hdfc bank से home loan लेना है तब आपके लिए क्या टर्म्स एंड कंडीशन है। और एट the end अगर आप फार्मिंग से जुड़े हुए हो, यानी अगर आप किसान हो, तो इस केस में अगर आपको hdfc bank से home loan लेना है तब आपके लिए क्या रूल्स एंड रेगुलेशन है। इस वीडियो की खास बात यह है, यानी hdfc bank की खास बात यह है कि जो लोग फार्मिंग से जुड़े हुए, यानी जो लोग एग्रीकल्चर से जुड़े हुए हैं, उनके लिए HDFC bank is best bank for home loan. क्योंकि अगर हम दूसरे बैंकों की बात करें तो काफी सारे बैंक जो लोग एग्रीकल्चर से जुड़े हुए हैं उन्हें काफी सारे बैंक्स ये बोलते हैं कि आप अपनी आईटीआर शो करिए। अब जो व्यक्ति फार्मिंग से जुड़ा हुआ है, यानी जो छोटा किसान है, उसे आईटीआर नाम की चीज भी नहीं पता होती। लेकिन hdfc bank एक ऐसा बैंक है जो फार्मिंग से जुड़े लोगों को यह बोलता है कि आप अपना बस एग्रीकल्चर लैंड शो करिए, यानी आप बस ये दिखाइए कि आपके पास कितनी जमीन आपके नाम पर है, डिपेंडिंग ऑन your land, यानी आपकी जितनी भी लैंड वैल्यू होगी उसी के ऊपर डिपेंड करते हुए आपको home loan HDFC bank offer करेगा। बाकी home loan के बारे में स्टार्ट करें, चाहे वो सैलरीड क्लास के लिए हो, चाहे वो सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए हो, या फिर वो फार्मर के लिए हो, जब भी आप hdfc bank में विजिट करेंगे home loan अवेल करने के लिए, बैंक सबसे पहले आपसे एक ही सवाल पूछेगा कि आपको फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट पर home loan चाहिए या फिर फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पर। अब फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट और फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होते हैं? देखो, मान लीजिए आज की डेट में hdfc bank 6.80% का रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें ऑफर कर रहा है। आप बैंक में जाकर के बोलते हो कि मुझे 20 सालों के लिए home loan चाहिए और आपने ये कहा कि मुझे फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट पर home loan चाहिए, तो इस केस में चाहे अगले 20 सालों में home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़े, चाहे home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट घटे, आपको 6.80% के हिसाब से ही अगले 20 सालों तक अपनी ईएमआई पे करनी है। दूसरी तरफ अगर आप बैंक में जाकर के ये बोलते हो कि मुझे फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट पर home loan चाहिए, तो आज अगर hdfc bank के home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट 6.80% के चल रहे हैं और कल को मान लीजिए आज से एक साल के बाद, दो साल के बाद कल को ये home loan के रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ जाते हैं, तो इस केस में आपको बढ़े हुए रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से अपनी बची हुई ईएमआई पे करनी होगी। अब इसका उल्टा भी हो सकता है, कल को मान लीजिए 6.80% से घटकर home loan के rate of interest HDFC bank में मान लीजिए 5% पर चले गए, तो आपको अपनी बची हुई ईएमआई अब 5% के रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से ही पे करनी है। अब यहां पर आपके मन में एक सवाल आएगा कि हमें fixed rate of interest choose करना चाहिए या फिर floating rate of interest. Well देखो, इसका सिंपल सा आंसर ये है कि आज की डेट में ज्यादातर bank fixed rate of interest offer ही नहीं करते, यानी आपको बहुत ज्यादा उनके साथ नेगोशिएट करना पड़ेगा अगर आपको फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट चाहिए। और दूसरी बात, floating rate of interest fixed rate of interest के कंपैरेटिवली बहुत ज्यादा बेटर है। अब इसका रीजन यह है कि मान लीजिए आज एच bank 6.80 परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑफर कर रहा है और आपने ये सोचा कि ठीक है मैं जाकर के फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट ले लेता हूं, इस केस में ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट अपनी वेबसाइट्स पर hdfc bank ने शो किया है ये सिर्फ फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट के लिए। आप अगर जाकर के ये कहेंगे कि मुझे फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट पर 6.80 परसेंट से हमें home loan दे दीजिए, तो इस केस में hdfc bank कहेगा वेट, आपको यहां पर वन परसेंट से लेकर वन पॉइंट फाइव परसेंट तक ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें पे करना पड़ेगा अगर आप फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट लेना चाहते हैं। यानी fix rate of interest floating rate of interest के कंपैरेटिवली आपको ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट पर मिलेंगे। अब दूसरा सवाल यह आता है कि home loan लेने के लिए eligibility क्या है। अब इस केस में hdfc bank से अगर आपको home loan लेना है तो कम से कम आपकी एज 21 इयर्स होनी चाहिए और ज्यादा से ज्यादा आपकी एज 65 इयर्स होनी चाहिए। अब इस केस में जो लोन है वो कम से कम आपको वन ईयर के लिए लेना ही पड़ेगा और ज्यादा से ज्यादा आप 30 इयर्स के लिए अपना home loan ले सकते हैं। अब इस केस में जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैक्सिमम एज 65 इयर्स है अगर आप home loan अवेल करना चाहते हैं। अब 65 इयर्स का मतलब ये नहीं है कि आप पैंसठ साल की उम्र में जाकर के एक फ्रेश लोन 30 इयर्स के लिए लोगे। 65 इयर्स का मतलब ये है कि जब आपकी एज 65 इयर्स तक पहुंचेगी तो जो भी आपका पहले से home loan चल रहा है, यानी 65 इयर्स की एज तक आपका home loan कंप्लीट हो जाना चाहिए। यानी अगर मान लीजिए आप 60 इयर्स की एज में एक home loan लेते हो तो बैंक इस केस में आपको 30 इयर्स के लिए home loan नहीं देगा। इस केस में बैंक आपको सिर्फ ज्यादा से ज्यादा 5 इयर्स के लिए ही home loan ले सकता है, यानी 65 इयर्स की एज तक आपका home loan कंप्लीट हो जाना चाहिए। इन सब के अलावा काफी लोगों का सवाल यह होता है कि मेरी सैलरी इतनी है, मुझे कितना home loan मिलेगा। इस केस में hdfc bank क्लियरली ये बोलता है कि अगर आप सैलरीड क्लास हो, यानी अगर आप कहीं पर जॉब करते हो, तो इस केस में आपकी मिनिमम सैलरी टेन थाउजेंड रुपीज होनी चाहिए। और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो, यानी अगर आप अपना खुद का बिजनेस करते हो, तो इस केस में आपकी minimum income sixteen thousand five year per month होनी चाहिए। इन सब के अलावा ठीक है, मिनिमम सैलरी मेरी इतनी है या फिर मेरी मिनिमम इनकम मंथली इतनी है, तो मेरी सैलरी के हिसाब से मुझे कितना मैक्सिमम home loan मिलेगा। इसका भी सिंपल सा आंसर यह है कि जितनी भी आपकी इनकम है, यानी जितनी भी आपकी मंथली सैलरी है, उसका 60 टाइम्स तक आप मैक्सिमम home loan ले सकते हो। जैसे कि अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति की दस हजार रुपए पर मंथ सैलरी है, तो इसका 60 टाइम्स यानी वो ज्यादा से ज्यादा 6 लाख रुपए का home loan HDFC bank से ले सकता है। इसके बाद एलटीवी यानी लोन टू वैल्यू को एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। इस केस में hdfc bank सिंपली ये बोलता है कि अगर जो भी घर आप परचेज करना चाहते हो उसकी वैल्यू अगर 30 लाख रुपए से कम है, तो इस केस में जो भी वैल्यू घर की है उसमें 90% तो हम आपको लोन की फॉर्म में दे देंगे और बचा हुआ 10% आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। जैसे उदाहरण के तौर पे अगर मान लीजिए जो घर आप परचेज करना चाहते हो वो 30 लाख रुपए का ही है, तो इस केस में 27 लाख रुपए तो आपको लोन मिल जाएगा और बचा हुआ 3 लाख आपको खुद डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी।
अगर आपकी घर की वैल्यू 30 लाख रुपए से लेकर 75 लाख रुपए के बीच में है तो इस केस में hdfc bank ये बोलता है कि 80 परसेंट तो मैं लोन दे दूँगा, पर 20 परसेंट आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। जैसे अगर मान लीजिए आपके घर की वैल्यू 60 लाख रुपए है तो इस केस में बैंक ये बोलता है कि 48 लाख रुपए तो मैं आपको लोन दे दूँगा, पर 12 लाख रुपए आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। और अगर आपके घर की वैल्यू 75 लाख रुपए से ज्यादा है तो इस केस में बैंक ये बोलता है कि 75 परसेंट वैल्यू तो मैं आपको लोन की फॉर्म में दे दूँगा, पर 25 परसेंट आपको खुद डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। जैसे अगर आपके घर की वैल्यू एक करोड़ रुपए है तो इस केस में 75 लाख रुपए बैंक आपको लोन दे देगा, पर 25 लाख रुपए आपको डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। इन सब के अलावा home loan लेने का एक बहुत बड़ा फायदा यह भी है कि आपको टैक्स रिबेट भी मिल जाती है। जैसे section 80C of income tax act के तहत डेढ़ लाख रुपए तक आप अपना टैक्स रिबेट ले सकते हो अपनी प्रिंसिपल रिपेमेंट पर। इन सब के अलावा सेक्शन 24 ये बोलता है कि आप दो लाख रुपए की टैक्स रिबेट एडिशनल ले सकते हो आप अपनी इंटरेस्ट पेमेंट पर। इन सब के अलावा अगर आप first time home loan buyer हो तो सेक्शन 80EE के तहत आप एडिशनल टैक्स बेनिफिट्स भी ले सकते हो, यानी टैक्स बेनिफिट्स भी एक बहुत बड़ा बेनिफिट है अगर आप home loan परचेज करते हो। इन सब के अलावा hdfc bank maximum कितना home loan देता है? देखो, minimum home loan hdfc bank आपको ऑफर करता है एक लाख रुपए का, यानी आपको एक लाख रुपए का तो home loan hdfc bank से लेना ही पड़ेगा, और मैक्सिमम home loan 10 करोड़ रुपए तक hdfc bank ऑफर करता है। इन सब के अलावा एक processing fees hdfc bank charge करता है, यानी जब आप hdfc bank से home loan लेने के लिए जाओगे तो एक फाइल चार्ज होता है जिसे हम प्रोसेसिंग fees बोलते हैं। ये 0.50% HDFC bank processing fees charge करता है। जैसे अगर मान लीजिए आप जितना भी लोन लेंगे उसकी 0.50% amount as a processing fees HDFC bank charge करेगा। अब इस केस में डरने की बात नहीं है, ये अमाउंट ज्यादा से ज्यादा तीन हजार रुपए हो सकती है। यानी अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति अगर एक करोड़ रुपए का लोन लेता है तो ऐसा नहीं है कि उसे इस केस में 0.50% की प्रोसेसिंग fees पे करनी पड़ेगी, इस केस में उसे मैक्सिमम तीन हजार रुपए ही as a processing fees HDFC bank को पे करनी पड़ेगी। अब यहां पर एक और सवाल यह आता है कि अगर मान लीजिए बाय चांस, ठीक है मैंने home loan ले लिया, उसके बाद मैं अपनी ईएमआईज भी पे कर रहा हूं, बाय चांस मान लीजिए किसी महीने में अपनी ईएमआई पे नहीं कर पाता, तो इस केस में hdfc bank मेरे ऊपर कितनी पेनल्टी लगाएगा? वेल, देखो यहां पर जितनी भी आपकी पेमेंट डिले होगी, मान लीजिए अगर दस हजार रुपए की आपकी एक ईएमआई है और आपने ये पे नहीं करी, तो इस केस में hdfc bank ये बोलता है कि हम इसके ऊपर 18% पर एनम के हिसाब से पेनल्टी लगाएँगे। 18% पर एनम यानी मंथली डेढ़ परसेंट की पेनल्टी आपके ऊपर लगेगी। यानी अगर आपने दस हजार रुपए की किश्त एक महीना लेट भरी है तो आपके दस हजार रुपए के ऊपर डेढ़ परसेंट की पेनल्टी आपको पे करनी पड़ेगी। ये था आपका लेट पेमेंट का चार्ज। इन सब के अलावा काफी लोगों का सवाल ये होता है कि ठीक है मैंने hdfc bank से home loan ले लिया। अब इस केस में मान लीजिए मैंने 20 सालों के लिए home loan लिया, ठीक है, मुझे 20 साल तक, अगले 20 साल तक हर महीने अपनी ईएमआई पे करनी है। लेकिन काफी लोगों का सवाल ये होता है कि मान के चलो कि कल को आज से दो साल तीन साल के बाद मेरे पास कहीं से इकट्ठा पैसा आ गया, तो क्या मैं अपना ये home loan जल्दी क्लोज कर सकता हूं? इस केस में hdfc bank ये बोलता है कि अगर आपने इंडिविजुअल लेवल पर home loan लिया, यानी आपने खुद के नाम पर इंडिविजुअली home loan लिया है, तो इस केस में तो आज अगर आपने home loan लिया है तो कल को चाहे आप एक महीने के बाद अपना पूरा लोन क्लोज कर दो, आपके ऊपर कोई पेनल्टी नहीं लगेगी। लेकिन अगर hdfc का home loan किसी कंपनी, किसी ट्रस्ट, किसी एनजीओ या फिर एचयूएफ के नाम पर इशू हुआ है तो ये लोग लोन का फोरक्लोजर नहीं कर सकते। अगर ये लोग लोन का फोरक्लोजर करेंगे तो इस केस में इन लोगों को दो परसेंट की पेनल्टी hdfc bank को पे करनी पड़ेगी। एट the end एक बार हम ये देख लेते हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ेंगे अगर आप सैलरीड क्लास हो। देखो, अगर आप सैलरीड क्लास हो और अगर आप hdfc bank से home loan लेना चाहते हो, इस केस में आपको अपनी एक passport size photograph, home loan apply करने का फॉर्म, इन सब के अलावा पास्ट के छह महीने की बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट, आपको अपनी लेटेस्ट सैलरी स्लिप और फॉर्म 16 यानी फॉर्म 16 जिसमें आपकी कंप्लीट सैलरी की डिटेल आ जाती है पूरे फाइनेंशियल ईयर की। तो फॉर्म 16 अगर आप सैलरीड क्लास हो तो ये आपके लिए बहुत जरूरी है। तो ये डॉक्यूमेंट सैलरीड क्लास लोगों के लिए थे। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो बेसिक केवाईसी के डॉक्यूमेंट सेम रहेंगे जैसा कि सैलरीड क्लास के थे। एडिशनली आपको अपने तीन साल की आईटीआर शो करनी पड़ेगी और तीन साल की आपको प्रॉफिट एंड लॉस की बैलेंस शीट शेयर करनी पड़ेगी। और अगर आप फार्मिंग से जुड़े हुए हो तो इस केस में मेनली आपको यही शो करना पड़ेगा कि आपकी लैंड होल्डिंग के डॉक्यूमेंट्स आपको दिखाने पड़ेंगे कि आपके पास कितनी जमीन है। इसी के ऊपर ही डिपेंड करते हुए आपको HDFC bank home loan issue करेगा। अब HDFC bank home loan की एक अच्छी बात यह है कि फार्मर से ये किसी भी तरह का इनकम प्रूफ नहीं मांगता। अगर मैं दूसरे बैंकों की बात करूं तो दूसरे बैंक फार्मर्स को यह बोलते हैं कि आप अपनी दो साल की आईटीआर हमें दे दीजिए, तीन साल की आईटीआर दे दीजिए, लेकिन hdfc bank किसी भी तरह का कोई भी इनकम प्रूफ नहीं मांगता। hdfc bank simply ये बोलता है कि आपकी कितनी लैंड है, यानी आपके पास कितना लैंड है, केवल हमें आप उसकी इंफॉर्मेशन दे दीजिए। आपके पास जितना लैंड है यानी जितनी भी आपके लैंड की वैल्यू है वही आपकी कैपेबिलिटी हम मानेंगे और इसी के ऊपर ही डिपेंड करते हुए यानी इसी बिहाफ पर ही हम आपको home loan इशू करेंगे। अब इस केस में एक चीज आपको बस ध्यान ये रखनी है कि अगर आप गांव में रहते हो तो आप एग्रीकल्चर एरिया पर लैंड नहीं ले सकते, यानी आप एग्रीकल्चर जमीन पर अपना घर नहीं बना सकते। आपको अपने गांव के रेजिडेंशियल एरिया में ही अपना घर लेना पड़ेगा, तभी आपको HDFC bank home loan issue करेगा। दूसरी बात, जो भी आप अपनी जमीन दिखा रहे हो बैंक के पास, यानी आप अपनी जमीन जो बैंक को शो कर रहे हो, इसमें आप ये मत घबराना कि आपकी ये जमीन बैंक के पास गिरवी रहेगी। ये जमीन बिल्कुल भी मॉर्टगेज नहीं होगी।
आपका जो घर है वही आपका बैंक के पास मॉर्गेज होगा, आपका जो एग्रीकल्चर लैंड है वो सिर्फ एज अ इनकम प्रूफ आपका काम करेगा। इन सब के अलावा एक टर्म एट the end हम ये डिस्कस कर लेते हैं home loan के अंदर। एक चीज होती है बैलेंस ऑफ ट्रांसफर और एक चीज होती है home loan टॉपअप। अब बैलेंस ऑफ ट्रांसफर और home loan टॉपअप क्या होता है? जैसे मान लीजिए आपका home loan किसी दूसरे बैंक में चल रहा है और दूसरे बैंक से मान लीजिए आपका home loan State Bank of India में चल रहा है और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से आप home loan transfer HDFC bank में करवाना चाहते हो। जब आप एक बैंक से दूसरे बैंक में home loan ट्रांसफर करते हो इसे हम बोलते हैं बैलेंस ऑफ ट्रांसफर। और home loan टॉपअप का मतलब यह होता है कि मान लीजिए आपने घर बनवाने के लिए 50 लाख रुपए का बैंक से लोन लिया, आपने घर बनवाना शुरू किया, अब इस केस में ये 50 लाख रुपए मान लीजिए आपके खत्म हो जाते हैं। इसके अलावा अभी आपका घर पेंडिंग पड़ा है और आपको और लोन लेना है, यानी लोन के ऊपर जब आप लोन लेते हो तो उसे हम home loan टॉपअप बोलते हैं। ये सारी टर्म्स मैं उम्मीद करता हूं कि जब आप लोन लेने जाओगे ये सारी टर्म्स तब आपके काम आएंगी जब आप बैंक एम्प्लॉय से बात करेंगे। इन केस अगर आपको लगता है आपका फिर भी कुछ डाउट है तो नीचे कमेंट जरूर करना, मैं हर क्वेश्चन का आंसर करने की कोशिश जरूर करूंगा। बाकी अगर आपको वीडियो जरा सी भी इंफॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.